2020 जिसे हम 2020 बोलते थे कि ये भी एक नया साल आया है जो 2020 रहेगा। लेकिन आप सबको पता है कि ये साल ने पूरे भारत को ही नहीं, पूरे विश्व को बहुत सारी नई चीज़ें सिखाई है। कोविड 19 तो सबको पता है और पूरे विश्व में उसने बहुत ज़्यादा डैमेज कर चुका है। इसका इम्पैक्ट एग्रीकल्चर के ऊपर भी आया, जो कि लॉकडाउन की वजह से जो भी किसानों ने अनाज या वेजिटेबल, फ्लावर्स, फ्रूट्स तैयार किए थे, वो बेच नहीं पाया और रेट भी अच्छे नहीं मिले। और जो भी मुश्किलें थी एग्रीकल्चर की, वो जो बची थी वो भी इस बार जो बारिश हुआ, वो बारिश की वजह से जो बचा क्रॉप उसके हाथ में था वो भी चला गया और फिर शॉर्टेज आके रेट बढ़ गए। इसमें हमारा अनार, जिसे डाड़म बोलते हैं या पोमोग्रेनेट बोलते हैं, ये भी पीछे नहीं रहा। ज़्यादा बारिश की वजह से 2020 में जो भी अंबिया बाहर था उसमें सरकोस्पोरा है, फाइटोप्थोरा है, कोलोटोट्रिकम है, ये जो फंगल इन्फेक्शन है और बैक्टीरियल ब्लाइट जो है इसकी वजह से, क्योंकि इस साल जिस जिस एरिया से निसर्ग चला गया, जो एक साइक्लोन आया था वो जहाँ से चला गया, उसने भी बहुत ज़्यादा तबाही किया था। और फिर शॉर्टेज आने के बाद अनार के रेट थोड़े से बढ़े और लोगों को लगा कि सौ रुपये के जी, डेढ़ सौ रुपये के जी तक अनार बेचा जा रहा है, लेकिन तब तक हमारे सभी किसान भाइयों का पूरा अनार ख़त्म हो चुका था बारिश की वजह से। और जिनके यहाँ पे ब्लैक मिट्टी थी, काले मिट्टी में या भारी मिट्टी में जहाँ पे प्लांटेशन हुआ था, वो फार्मर तो हार्वेस्ट भी नहीं कर पाए, हंड्रेड परसेंट लॉस हुआ। और एग्जैक्ट पता नहीं, लेकिन 10% के आसपास इस साल लोगों ने अनार की खेती करना बंद कर दिया, पौधों को उखाड़ दिया। मृग बहार जिन्होंने लिया था, बारिश की वजह से फ्लावर्स नहीं आए और वो भी परेशान हो गए। और हस्त बहार अभी जो फार्मर्स ले रहे हैं वो भी अच्छी सेटिंग नहीं कर पा रहे, शूट ज़्यादा आ रहे हैं। क्योंकि ये चीज़ों को हमें समझना चाहिए कि ये जो कंडीशन, क्लाइमेटिक कंडीशन बनी हुई है, इसका अनार के पौधों के ऊपर क्या विपरीत परिणाम होना है या क्या चैलेंजेस हमें आने हैं, ये अगर हमें पता होगा तो उसके ऊपर परफेक्ट हम कुछ ना कुछ सॉल्यूशन ढूंढेंगे। और 100% नहीं तो एटलीस्ट 60% 70% जो भी हमारा सक्सेस है उसको हम लेके जाएंगे। दोस्तों, मैं बाबा साहेब गोरे, एग्री एकेडमिया जो किसानों को ट्रेनिंग देने वाली जो संस्था है उसका मैं संस्थापक हूँ। और ये जो अनार के अंदर जो चैलेंजेस आ रहे हैं, ये चैलेंजेस को कैसे हम मिनिमाइज़ कर सकते हैं, या कोई कोई किसान ऐसे हैं कि जिनको क्या चैलेंजेस होते हैं। अनार की जो स्टोरेज स्टेज होती है, स्ट्रेस स्टेज होती है, flowering and fruit setting stage होती है, फ्रूट डेवलपमेंट स्टेज होती है, या फ्रूट मैच्योरिटी एंड हार्वेस्टिंग की स्टेज होती है। क्लाइमेटिक कंडीशन अगर एडवर्स होती है तो हर एक कंडीशन में अलग चैलेंज आता है। स्टोरेज स्टेज में अनार के पौधों के अंदर स्टोरेज होना बहुत इंपॉर्टेंट है। स्ट्रेस स्टेज में बारिश नहीं आना चाहिए, पौधों को नेचुरल स्ट्रेस मिलना चाहिए। Flowering and fruit setting stage में फ्लावर्स आना चाहिए, सेटिंग मिलना चाहिए, और जो भी थ्रिप्स है या जो भी कीटक है या जो भी फंगल इन्फेक्शन आते हैं या फ्लावर ड्रॉपिंग हो जाती है, क्लाउडी वेदर आता है, तो उसमें क्या-क्या करना ज़रूरी है। फ्रूट डेवलपमेंट स्टेज में सबसे ज़्यादा बैक्टीरियल ब्लाइट आता है और न्यूट्रिशन मैनेजमेंट अगर आपका अच्छा रहेगा तो ही आपकी साइज़ बन जाती है। और fruit maturity and harvesting stage में साइज़, कलर, शाइनिंग, मिठास, वेट, ये सब चीज़ें अगर अच्छी मिलनी है तो हर एक स्टेज में जो जो चैलेंजेस आते हैं ये चैलेंजेस आपको पता होना चाहिए और तो ही हम आगे चल के कुछ ना कुछ काम कर सकते हैं। तो पूरा पांच स्टेजेस क्या होता है और क्या-क्या चैलेंजेस अनार के अंदर आते हैं, इसके ऊपर मैंने फ्री में एक वेबिनार ऑर्गेनाइज किया है नवंबर के 9 तारीख को, नाइन्थ ऑफ नवंबर 2020 को ये सेशन रहेगा शाम को 8 बजे। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिला हुआ है, जो आप रजिस्ट्रेशन वो लिंक के ऊपर क्लिक करके करेंगे और ये वेबिनार रहेगा जूम एप्लीकेशन के ऊपर। तो जूम एप्लीकेशन आपके मोबाइल में होना बहुत ज़रूरी है। या फिर अगर आपको रजिस्ट्रेशन करना नहीं जम रहा है तो मैं एक आपको नंबर देता हूँ, मेरे जो एक टीम मेंबर है उनका, आप उन्हीं को फ़ोन करके आपका नंबर या एसएमएस करके उनको भेजिए, वो आपको लिंक एसएमएस करेंगे और ये वेबिनार आप ज्वाइन कर सकते हो। वो नंबर है nine seven six seven six double three triple seven.
स्क्रीन के ऊपर भी आपको ये नंबर दिख रहा है, इसी नंबर के ऊपर आपका नंबर आप एसएमएस कर दीजिए, व्हाट्सअप कर दीजिए, आपको लिंक आ जाएगी। भूलो मत, नाइन्थ नवंबर को शाम को आठ बजे ये फ्री में वेबिनार है। ये वेबिनार एक घंटा चलेगा, एक घंटे तक आपको समय देना पड़ेगा, उतना टाइम निकाल के आइए और हम मिलते हैं नाइन्थ नवंबर को शाम को आठ बजे। Thank you.